हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने चैनल World of Facts में। आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे किले के बारे में जो समुद्र के बीच में बना है और इस किले के अंदर एक रहस्यमय मीठे पानी की झील है। आइए जानते हैं इस किले के रोचक रहस्यों में से एक ऐसी कहानी भारत के अनोखे किले की जिसे कभी कोई जीत नहीं पाया। इस किले का नाम जंजीरा किला है और यह महाराष्ट्र में है। यह किला समुद्र तल से 90 फीट की ऊंचाई पर है और यह किला 40 फीट ऊंची दीवारों से घिरा है। इस किले में लगभग 22 गोल बुर्ज हैं। यह प्रसिद्ध किला महाराष्ट्र के रायगढ़ जिले के तटीय गांव मुरुद में है, इसलिए इसे Murud janjeera किला भी कहा जाता है। इस किले की संरचना विशाल है जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। किला अंडाकार आकार की चट्टान पर बना है। जंजीरा किला लगभग 22 एकड़ क्षेत्र में फैला है। इस किले का निर्माण अहमदनगर सल्तनत के मलिक अंबर की देखरेख में 15वीं शताब्दी में हुआ था। इस किले को सैन्य किले की तरह बनाया गया है। ऐसा बताया जाता है इसे बनने में 22 साल का वक्त लगा था। एक रहस्यमय बात यह भी है कि समुद्र का पानी खारा है, लेकिन किले के अंदर झील का पानी मीठा है, जिस कारण यह रहस्य बना है। इस किले में शाह बाबा का मकबरा भी बना हुआ है। इतिहास में यह किला जंजीरा के सिद्दीकियों की राजधानी के रूप में प्रसिद्ध है। यह ऐसा किला है जिस पर कभी बाहरी ताकतों ने कब्जा नहीं किया। 1947 में आज़ादी मिलने के बाद अंग्रेज़ों ने यह किला भारत को सौंप दिया था। इस किले में कई तोपें भी रखी गई हैं। किले में अभी भी उस ज़माने की सुरक्षा चौकियों को आप देख सकते हैं। इस किले में देश की दूसरी सबसे बड़ी तोप कलाल बांगड़ी भी शामिल है। यह किला 650 वर्ष पुराना है। जंजीरा किला को भारत के सबसे मजबूत तटीय किलों में से एक माना जाता है। जंजीरा का मतलब बंदरगाह होता है। अगर आपको इतिहास में रुचि है तो आप ये किला देख सकते हैं। अरब सागर में बना यह किला टूरिस्टों को अपनी ओर अट्रैक्ट करता है। यह किला पब्लिक के लिए खुला है, इस वजह से टूरिस्ट इसकी ओर अट्रैक्ट होते हैं। टूरिस्ट इस किले पर मुरुद शहर से नाव से पहुंचते हैं। इस किले में प्रवेश फ्री है, पर नाव में किले तक पहुंचने में रुपए लगते हैं। यह सुबह सात बजे से शाम छः बजे तक खुला रहता है।
मुंबई से जंजीरा किला की दूरी लगभग एक सौ पैंसठ किलोमीटर है। अगर आप किसी किले को घूमना चाहते हैं तो आपको जंजीरा किला एक बार ज़रूर जाना चाहिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब और शेयर करें। धन्यवाद।